अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। सबसे पहली बात तो मैं अपनी बहनों से ये करना चाहूँगी कि आप लोगों के कमेंट आ रहे होते हैं, सभी बहनों को तो पता ही है कि क्या मेरे चैनल का चल रहा है, लेकिन एक दो बहनों के मैंने कमेंट देखी जो बोल रहे हैं कि जिस दिन वीडियो आता है वही दिन आप रिएक्शन डाला करो, मतलब वही टॉपिक के ऊपर वही टाइम पे रिएक्शन डाला करो। तो आप लोगों को, बहुत से लोगों को पता है कि वीडियो तो मैं वही दिन बनाती हूँ, वही दिन डाल देती हूँ, लेकिन वो अप्रूव नहीं होती है और फिर मैं रिक्वेस्ट भेजती हूँ तो वो दो दिन में, एक दिन में, चार दिन में जब भी अप्रूव होती है तब मैं पब्लिक करती हूँ। तो ये प्रॉब्लम आ रही है, ना कि मैं रिएक्शन लेट दे रही हूँ, ये प्रॉब्लम आ रही है। तो ये बात मैंने अपनी लाइफ में भी बता चुकी थी, फिर भी कमेंट आते हैं। तकरीबन दो तीन दिन से मैं देख ही रही हूँ ये वाले कमेंट, तो मैंने सोची कि ये बात को मैं वीडियो में ही क्लियर करूँगी कि वीडियो तो मैं वही दिन डाल देती हूँ लेकिन वो वीडियो जाती नहीं है। इन लोगों को जिनको पकड़ना चाहिए, जिनको सज़ा देना चाहिए, जिनके साथ में जो भी मसला है वो इनको करना चाहिए, तो वो सब छोड़ के रिएक्शन वालों के पीछे पड़े हैं। और ख़ास करके भाई मेरे तो चैनल के पीछे इस तरह से पड़े हैं जैसे पागल हो गए हैं लोग। जो इसके अलावा मेरा जो दूसरा चैनल है उसके ऊपर भी लोगों ने आ, मतलब बंदी कर दी है वो चैनल, उसका क्या होगा क्या नहीं होगा मुझे नहीं पता। और इस चैनल के ऊपर भी हर एक वीडियो हर एक लाइव है बस नहीं के बराबर ही काम कर रही है। अगर के वो अप्रूव हो जाती है तो मैं पब्लिक कर देती हूँ, नहीं होती है तो वो वैसी पड़े रहती है चैनल पे। तो आप लोग मेरा तीसरा चैनल है उसका लिंक मैं दे दूँगी, चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मेरी कम्युनिटी पे भी लगा हुआ है, तो वहाँ से भी आप लोग उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। तो वाले चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना। कुछ दिन में मैं वहीं पे इंशाल्लाह काम शुरू करूँगी, वहीं पे डेली वीडियो आएंगी, तो आप लोग वो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। और ये है सारी प्रॉब्लम। तो आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। तो जी ये वाला जो पिक्चर में आप लोगों को दिख रहा है ना, तो ये वीडियो मैंने डाल दी हूँ, वहाँ पे जाके आप लोग ये वाला सीन देखना, थोड़ा सी है ना रिपीट कर कर के देखना। यहाँ पे इसकी इतनी बुरी बेइज्जती हुई है, ये वहाँ पे सारा कुछ चीज़ें दिखा रही थी। fatima insaf bibi है भाई, जिसके अंदर इसने ये जो बकवास की है कि आप लोग समझ नहीं पाए मैं कहना क्या चाहती हूँ ना। तो वीडियो में ये जो गई है बच्चों का जो भी वहाँ पे चल रहा था स्कूल में, वहाँ पे जाके ये सब ये दिखा रही है ना, तो वहाँ पे एक लड़की ने इसको बोली एक्सक्यूज़ मी not allowed. फिर भी ये बेशरम ने वो लड़की के मेरे ख्याल से हट जाने के बाद में फिर भी इसने पूरी पूरी वीडियो बनाई है। मतलब इनको शर्म नाम की चीज़ नहीं है भाई, अगर अलाउड नहीं है तो तुम लोग इतना क्या मर रहे हो वीडियो बनाने के लिए। इतनी बुरी बेइज्जती होने के बावजूद वो चीज़ भी इसने वीडियो में डाली।
और फिर बाद में इसने और वीडियो बनाई भी, हर एक चीज़ की वीडियो बनाई। मतलब कितना ही लोग गिर गए पैसे के लिए, कितना ही लोग गिर गए चैनल के लिए। यहीं से पता चलता है कि कोई इनके मुंह पे चपेड़े भी मारेगा ना तो भी लोग वीडियो बनाना नहीं छोड़ेंगे, मतलब दूसरे की। आप लोग खुद सोचो, वहाँ पे मना कर रहे हैं उसके बाद तो रुक जाना चाहिए ना, फिर भी ये औरत नहीं रुकी, वीडियो बना ही रही थी। सोचो आप लोग कितने बेशरम और घटिया लोग हैं।
ने जो है ना उल्टा मतलब लिया, मेरी बात का वो मतलब नहीं था। मैं या तो समझा नहीं पाई या आप लोग समझ नहीं पाए।
तो सुन लिया आप लोगों ने कि ये समझा नहीं पाई या आप लोग समझ नहीं, मतलब हम लोग जो भी ऑडियंस है हम लोग समझ नहीं पाए। वाह, ये समझा नहीं पाई। सोचो डीडी दल्ले से पिटारा से आठ साल बड़ी है ये, ये समझा नहीं पाई, जबकि कितनी शातिर और कितनी ड्रामेबाज औरत है ये सबको बहुत अच्छे से पता है। इतना दिमाग लगा के इसने एक औरत का घर तुड़ा के खुद ने शादी की और फिर बाद में इस तरह से उसको बदनाम करवाई और फिर बाद में उसके घर पे कब्जा कर ली, फिर अपने हस्बैंड का अफेयर करवाना, इसके उसके साथ में मुंह काला करता है उस चीज़ में उसको सपोर्ट करना और फिर उसकी शादी भी करवाना और फिर उसके बाद में आके यहाँ पे सिंपैथी लेना, ये सारा कुछ इसने मस्त प्लानिंग के साथ में पूरा पूरा योगदान दी। और फिर ये कह रही है कि मैं शायद आप लोगों को समझा नहीं पाई। तो कितनी तू चालू है, कितनी शातिर है और तेरे मुंह से ये बातें कि मैं समझा नहीं पाई, तो ये बात तो बिल्कुल भी हजम होने वाली है नहीं। दूसरी बात कि ऑडियंस समझ नहीं पाई, ऑडियंस तो तुम लोगों को इतनी अच्छी तरह समझ गई है जिसकी कोई हद नहीं है। अगर ऑडियंस तुम्हारी बातों में आ जाए तो ऑडियंस बहुत समझदार है, अगर ऑडियंस को सच दिखने लगे, ऑडियंस आके सच बोले तो फिर ऑडियंस समझ नहीं पाई। सोचो कितनी चालू है ना ये। ये रोना धोना कर रही थी, इसको सिंपैथी मिल रही थी, तब आके इसने ये डायलॉग क्यों नहीं मारी कि आप लोग समझा नहीं, मैंने समझा नहीं पाई, आप लोग समझ नहीं पाए। अगर इसके साथ में ऑडियंस एग्री नहीं करती है तो ये आके ये बात बोलती है कि या मैंने नहीं समझा पाई या आप लोग नहीं समझ पाए। सीधा क्यों नहीं बोलती कि ये तूने मुंह से गुस्से में आके सच बक दी है ना, सच तूने बोल दी, उसके बाद में तूने देखी कि भाई आ, लोग तो मेरे खिलाफ होने लगे हैं, जो मैंने बात बोल दी उसके हिसाब से तो लोग मुझे सिंपैथी नहीं देंगे, तो तू आ गई दूसरे दिन बोलने के लिए कि मैं नहीं समझा पाई या आप लोग नहीं समझ पाए। अरे तुम लोग क्या बेवकूफ़ समझ के रखे हो क्या ऑडियंस को? तुम लोग कितने चालू हो, कितने गिरे हुए हो ना, ऑडियंस अच्छे से समझ गई है तुम लोगों को, फिक्र नहीं करो। अच्छा भाई, इसने क्या समझाई थी आप लोगों को याद होगा, इसने बोली थी कि मेरे घर पे तो दुश्मन भी आएगा तो हम उसको खाना देंगे। फिर मुझे किसी ने समझाया कि वो तुम्हारे बच्चों का बाप है, तुम चले जाओगी, दो दिन लोग रोएंगे फिर तुम्हें भूल जाएंगे, ये सारी बातें। और भी फिर लास्ट में ये बोल देना कि मैं तो आ, मुझे ना सपोर्ट करो, मतलब इसको सपोर्ट किस चीज़ में चाहिए, चैनल में, कि मुझे चैनल में सपोर्ट करो बस, बाकी इसको हस्बैंड से अब कोई तकलीफ़ नहीं है। देख लो आप लोग। और ये जो दिखा रहे ना दोनों मियाँ बीवी कि हम एक दूसरे से बात नहीं कर रहे, एक दूसरे के साथ में नहीं रह रहे, तो डीडी दल्ले ने आके खुद ने भी बोल के गया है सारी सच्चाई। और दूसरी बात कि इनके वीडियो से ही पता चल रहा है इनकी चोरियां पकड़ी जा रही है। उस दिन डीडी दल्ला गया था सी वी ओ पे ना, सी वी ओ, तो वहाँ पे वो गया था ना, तो पीछे से अगर आप लोग सुनोगे हमजा की आवाज़ आ रही है जिसके अंदर वो बोल रहा है कि आपा गिर जाओगी, आपा गिर जाओगी। वो क्लिप चाहिए तो मैं डाल देती हूँ, आप लोग देख लेना वहाँ पे, ठीक है। तो वो आपा किसको बोलता है आप लोगों को नहीं पता, मतलब कि ये भी इसके साथ में थी, फिर ये क्यों जता रहे हैं लोग कि भाई हम तो एक दूसरे से सही में बात नहीं कर रहे, हम दूसरे के साथ में घूम फिर नहीं रहे, हम एक दूसरे के साथ में सो नहीं रहे। क्यों इतना झूठ बोलना? मतलब कि तुम लोग खुल्लम खुल्ला लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो, ये जताने की कोशिश कर रहे हो कि हम तो एक दूसरे से बात तक के नहीं कर रहे, लेकिन तुम तो घूम फिर रही हो उसके साथ में, हाँ नज़ारे देखने के लिए जा रही हो, किस बात की नाराज़गी दिखा रही हो वाईटी पे? इतने तुम लोग झूठे और मक्कार है ना जिसकी कोई हद नहीं है। अच्छा, बहुत सी लोगों की आंखें ना अभी भी बंद है, उन लोग यही समझ रहे हैं कि डीडी जो जो आके बता रहा है ना तो वो फातिमा को बदनाम करने के लिए बता रहा है, लेकिन ना, वो बदनाम करने के लिए नहीं बता रहा है, वो सच बता रहा है। क्योंकि फातिमा ने मिल के ये सारा कुछ की है और फातिमा के साथ कोई जुल्म नहीं हुआ है। वो मस्त रह रही है भाई, वो घूम रही है फिर रही है, साथ में खा रही है पी रही है और सच में वो सो भी रही है, एक बेड शेयर कर रहे है। अगर आप लोग इसकी जगह पिटारा को देख लो तो वो तो बेड तक के शेयर नहीं करती है। क्यों? क्योंकि उसका हस्बैंड ही नहीं है गोचू। वो तो अपनी हर एक वीडियो में शो करवाती है कि मैं तो नहीं सो रही इसके साथ, मैं तो बेड नहीं शेयर कर रही, मैं तो नहीं सो रही। कभी आप लोगों ने देखा है पिटारा और गोचू एक ही बेड के ऊपर अकेले मस्त सोए होंगे मियाँ बीवी की तरह? ये सारी बातें आप लोगों को क्यों नहीं नज़र आती, क्यों नहीं दिखती है? और इन लोगों के ऊपर भरोसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक नंबर के झूठे और मक्कार है। आप लोग जाके वो वाली वीडियो है ना ज़रूर देखना, चाहिए तो सिर्फ उतनी ही क्लिप डाल दूंगी जिसके अंदर आप लोग हमजा की आवाज़ सुनना, पीछे से वो कह रहा है कि आपा गिर जाओगी, पीछे हट जाओ। और वीडियो किसका है? डीडी दल्ले का, मतलब के साथ में घूम रही है ना, तो डीडी जितना भी बता रहा है ना वो सब सच है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस इसने ये वाली वीडियो बनाई, इसने देख ली, कह रहे हाँ सबको ये पता चल रहा है कि मैं तो खुश हूँ डीडी के साथ में, वो जो भी कर रहा है वो सब सही कर रहा है। तो फिर उसने आके इस तरह से ड्रामा कर दी। क्या आप लोग समझ नहीं पाए या मैं समझ नहीं पाई? वाह भाई वाह।
लोगों ने इसको ये कमेंट कर दिया कि डीडी को तुमने माफ़ कर दिया, तो इसने बोल दी नहीं नहीं मैं नहीं माफ़ कर सकती, मेरे दिल से मैं मर भी जाऊंगी ना, मेरे दिल से वो मोहब्बत अब नहीं आएंगी। चलो बंदा ऐसे बोल देता है कि जा तुझे माफ़ किया, लेकिन जो गुरूर का, फ़ख्र का, भरोसे का रिश्ता होता है वो टूट चुका है, वो कभी भी वापस नहीं आएगा। अच्छा ये जताना ज़रूरी है, है ना? अगर ये नहीं जताओगी तो फंड कैसे आएंगे, सब्सक्राइबर कैसे आएंगे, डॉलर कैसे बनेगी? अरे कितनी झूठी और मक्कार है। तुम लोगों के नाम भी इस तरह से है ना तुम्हारे ऊपर सूट नहीं होते। अपना नाम है ना बदल के है ना मक्कारिया रख दो, घटिया औरत।
अब जो है ना बच्चों के हक की बात है तो बराबर होना चाहिए।
अच्छा जी, जो ये बोल रही है कि अगर हक की बात है तो बच्चों के हक की बात करना चाहिए, बच्चों का हक मिलना चाहिए। वो वहाँ पे अठारह उन्नीस या जो भी दिन रह के आया है उतना ही उसको यहाँ पे भी रहना पड़ेगा और यहाँ पे भी पूरा पूरा हक देना पड़ेगा। जैसे कि उसने बोला था कि मैं दोनों को इक्वल हक दूंगा तो वो देना चाहिए, मेरा पल्ला भारी है, मेरे पास बच्चे हैं। वही वाले डायलॉग जो पिटारा ने मारी थी कि मेरे पास बच्चे हैं तो मेरे पास रहना चाहिए। तो इक्वल क्यों कर रही है, ज़्यादा तेरे पास रहना चाहिए ना, जैसे पिटारा के पास ही चिपका रहता है। इक्वल क्यों होना चाहिए भाई? छमिया को छोड़ दो ना वहाँ पे, छमिया अकेले रहेंगी और डीडी को चाहिए कि वो तेरे से चिपका रहे, वो नहीं जाना चाहिए क्योंकि तेरे पास बच्चे हैं ना। जिस तरह से पिटारा से गोंचू चिपका रहता है वहाँ पे तो कोई हक नहीं हो रहा है, फिर भी तुम लोगों ने बड़ा सपोर्ट किए थे पिटारा को, उसके साथ जुल्म हो गया है ना। तो यहाँ पे भी यही होना चाहिए कि छमिया को बिल्कुल भी डीडी ना देखे और तुम्हें देखे, तुम्हारे पास रहे, तुम्हारे बच्चों को पूछे और उसको साल में दो बार मिलने जाए जैसे गोंचू करता है। ये होना चाहिए ना। हक की बात तो तुमने आके बहुत मतलब मज़े से बोल दी कि मेरे बच्चों को भी उतने ही दिन मिलना चाहिए। यही सारी चीज़ें कौसर के लिए तुम लोगों के मुंह से कभी क्यों नहीं निकली? हाँ, क्यों नहीं तुम लोगों ने बोले? तुम लोगों ने तो उल्टा पिटारा को सिंपैथी दिए थे, अब अपनी बारी आई तो तुम्हें हक याद आ गया। हाँ लानती औरत, इसको बोलते हैं हम करे तो चमत्कार और तुम करे तो बलत, समझ गए ना? हम्म, वो हिसाब है इनका। पिटारा के टाइम पे तो ये लोग कुत्ते की तरह उसके आगे पीछे धूम हिलाते थे, आज भी हिला रहे, लेकिन खुद की बारी आई तो हक की याद आ गया भाई। और ये जो इसका बेगैरत दल्ला है उसको भी हक याद आ गया, इक्वल इक्वल हक देगा। और जब वो चले जाता था ना एक दिन के लिए भी कौसर के पास, तो ये दल्ला बैठ के सिंपतियाँ देता था पिटारा को, ऑडियंस को बोलता था इसको सिंपति दो, वो कौसर के पास चला गया है। और खुद की बारी आई तो बोलता है कि मैं हक की बात करता हूँ, मैं दोनों को इक्वल रखूँगा, दोनों के पास इक्वल रहूँगा, दोनों को इक्वल देखूँगा। लेकिन कौसर के टाइम पे इनकी पता नहीं कौन सी नानी मर जाती है कि इनके हक की सारी बत्तियां हैं ना गुल हो जाती है, अंधेरा छा जाता है वहाँ पे। इनको सिर्फ और सिर्फ पिटारा नज़र आती है और दोगलापना नज़र आता है। वैसे ज़रा बच्चों के तू हक की अगर बात कर रही है तो शादी के टाइम पे तुम्हें याद नहीं आया था कि बच्चों के हक है मेरे हस्बैंड के ऊपर, तो मैं शादी ना करने दूँ? अगर तू चाहती ना तो ये शादी रुका सकती थी, लेकिन तूने भी बड़ा दिमाग लगाई। शादी के इतने दिनों के बाद आके तूने वाईटी पे बताई, क्योंकि तू खुद चाहती थी ये शादी हो और तुझे भी उसी तरह से फेम मिले जैसे पिटारा को मिला है, वरना शादी रुकाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता। शादी तू रुका सकती थी, तू ये मुद्दा वाईटी पे लेकर आती, जाके उसकी कंप्लेंट करवाती ना, उसका बाप भी मान जाता। लेकिन तू खुद चाहती थी, तब तुझे तेरे बच्चों की याद नहीं आई, उनके हक की याद नहीं आई, उनके फ्यूचर की याद नहीं आई। अरे बस कर दे ड्रामा, ड्रामा क्वीन बन गई है तू भी। insaf bibi आ गई इंसाफ मांगने पे। वहाँ पे तेरा मुंह क्यों नहीं खुलता insaf bibi कि वो यहाँ से वीडियो बना के उसको भेज रहा है या पता नहीं उससे क्लिप मंगा के खुद के पास से, फिर पूरी एडिटिंग भी खुद कर रहा है, थंबनेल भी खुद लगा रहा है, अपलोडिंग भी खुद कर रहा है, छमिया का पूरा पूरा चैनल चला रहा है। तो यहाँ पे भी बोल ले कि मेरे लिए भी फिर क्लिप बनाओ, मेरे लिए भी वीडियो एडिट करो, मेरे भी थंबनेल लगाओ, टाइटल लगाओ, ये सारे की चीज़ों में भी बोलना, हक की बात कर, हक मांग कि मुझे भी उतना ही हक चाहिए। हाँ, उसको कम्युनिटियों पे टंगाते रहता है, तुझे थूकना भी पसंद नहीं करता है, तो यहाँ पे भी अपना हक मांग। यहाँ पे दिखावा चल रहा है, हाँ, ऑडियंस को दिखाया जा रहा है यहाँ पे। ये जो insaf bibi है ना फातिमा, इसको सिंपैथी दिलाने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। जानबूझ के वो वीडियो यहाँ से क्लिपें उसमें ऐड कर कर के छमिया की वीडियो बना रहा है, फिर उसके अंदर टाइटल थंबनेल लगा रहा है, कम्युनिटियों पे टंगा रहा है, ताकि लोग इस insaf bibi को सिंपैथी दे। ये सारा कुछ ड्रामा हो रहा है। और आप लोग अगर ध्यान दोगे ना तो यही सारा कुछ ड्रामा पहले भी हो चुका है। ये जताना कि नहीं मुझे तो कौसर के पास रहना है, नहीं मुझे तो कौसर चाहिए, मैं तो कौसर से प्यार करता हूँ, यही सारा हुआ था ना दो साल पहले, वही सारा कुछ अभी भी हो रहा है। तो अपनी आंखें खोलो और इसके चक्कर में पड़ने की, इसको सिंपैथी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक टाइम ऐसा आएगा ना, वो छमिया को पूछेगा भी नहीं, इसके पीछे कुत्ते की तरह दुम हिलाते फिरेगा, जैसे वो है ना क्या नाम है, गोचुआ फिरता है, सेम वैसा सीन होगा अगर आप लोगों ने इनको सर पे चढ़ाया तो। आप लोगों के हाथ में है, इनको इनकी औकात में रखो। ये जो गेम इन लोगों ने खेले है ना, ये गेम इन्हीं के ऊपर है ना, पलटी मारो, ताकि ये ना कल रोए पछताए कि मैंने क्या सोच के गेम खेली थी और देखो क्या हो गया।
आपने इसकी बातें सुनी होगी ना, इसको इंसाफ किस चीज़ में चाहिए? चैनल को ग्रो करके दो, इसको सब्सक्राइब करो, इसको वॉच करो, इसके डॉलर बनाओ, इसके अंदर इसको इंसाफ चाहिए। इंसाफ इसको वो चीज़ में नहीं चाहिए कि मुझे मेरा हस्बैंड वापस चाहिए, मेरे बच्चों का बाप वापस चाहिए, नहीं बोलती है। देख लो आप लोग, बोलती क्या है कि बस आप लोग मुझे सपोर्ट करो, उसमें इसको इंसाफ मिलेगा। सोचो क्या गेम चल रही है। और छमिया को भी ना सही वाला यूज़ किया जा रहा है। मैं तो बोलती हूँ ना कि छमिया की ज़्यादा है ना, छमिया की बहन चालू है, बस वो है ना, इनका कुछ कर देना तो इनको समझ आ जाए। जैसे आसिम का करे ना इन लोगों ने, उसी तरह से इन लोगों का कुछ कर देना तो इनको पता चलेगा कि हमको भी कोई मिला था। फिर इनके ना ये सारे जो दो शादियाँ तीन शादियों वाला जो ड्रामा है ना, ये हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। बेशरम दल्ले कहीं के भी इसको बैठ के सपोर्ट कर रहे हैं ना, जो मतलब दिल से बेचारी समझ रहे उनकी बात नहीं कर रही हूँ, जिनको कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है ना सपोर्ट करने का, उनको भी सारी सच्चाई अच्छे से पता है। लेकिन भाई पैसा लिए तो काम तो करना पड़ेगा ना, तो बस वो काम हो रहा है ताकि इसको सिंपैथी मिले, इसका चैनल ग्रो हो। वही बात है ना कि उसको व्यूज़ आएंगे तो हमें भी व्यूज़ आएंगे, समझ गए ना आप लोग, समझदार को इशारा ही काफ़ी है। तो एक और पिटारा खड़ी की जा रही है ताकि उसकी भी हम आर्मी बने और फिर उसका गंदगी धो धो के अपने भी चैनल चलाए। लख दी लानत है तुम लोगों के ऊपर। तो सारी कहानी आप लोगों को समझ आ गई होगी ना, तो जो जो भी चीज़ें समझ में आ गई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि ये सारा कुछ गेम हो रहा है। और शुरू से जब से ये आई है ना इंसाफ मांगने, तब से लेके आज दिन तलक के मैं यही बोल बोल रही हूँ कि ये गेम हो रहा है, गेम हो रहा है, गेम हो रहा है। और आज नहीं तो कल आप लोग देख लेना, ये प्रूफ भी हो जाएगा कि ये गेम हो रहा है। आप लोग वो वाली क्लिप जाके ज़रूर देखना जिसके अंदर हमजा पीछे से आपा आपा बोल रहा है और डीडी दल्ला वीडियो बना रहा है, वहाँ पे ये पकड़े गए हैं ये लोग। तो आप लोग जाके देख लेना, आप लोगों को मिल जाएगा प्रूफ कि ये झूठी है, एक नंबर की झूठी और मक्कार है। ये इस तरह से जताती है कि मैं डीडी के साथ कहीं नहीं जा रही हूँ, मैं इससे बात नहीं कर रही, मैं इसके साथ सो नहीं रही हूँ, और जताती ये है और पीछे से हो ये रहा है कि आराम से दोनों जने सो रहे, खा रहे, पी रहे, घूम रहे, फिर रहे, सब कर रहे। चाय भी आप लोग देखो दो कप लेके बैठती है, खुद का एक डीडी दल्ले का, और वो उस दिन भी मैंने बताई थी। तो ये सब बातों के पीछे है ना इनके ड्रामे चल रहे हैं, तो इनके ड्रामों में आने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।